तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने बनाया है ये बहुत ही टेस्टी टी cake जिसे आप घर में ही बहुत ही कम सामान से बनाकर तैयार कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट cake बना है ये। तो hello friends, welcome to Misha's kitchen. आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी टी cake. तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर जिस टिन में हमको बनाना है उसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। मैंने यहाँ पर ये सिक्स इंच का टिन लिया हुआ है, इसमें मैंने ऑयल लगा दिया है और अब एक चम्मच मैदा डाल के मैं इसे डस्ट कर लेती हूँ अच्छे से। तो इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर अब हम बना लेते हैं cake का बैटर। इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ पाउडर शुगर। तो ये मैंने ली हुई है वन थर्ड कप। तो एक बोल में मैंने ये पाउडर शुगर ले ली है, घर की ही पिसी हुई चीनी। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन थर्ड कप ही मैं यहाँ पर ले रही हूँ दही। तो यहाँ पर घर का दही मैं ले रही हूँ जो कि ज़्यादा खट्टा नहीं है, फ्रेश कर्ड हमें यहाँ पर यूज़ करना है और इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि शुगर और दही बहुत अच्छे से आपस में मिक्स हो गए हैं। तो अब मैं इसमें डालूँगी वन टीस्पून वनीला एसेंस। तो ये इसमें डाल लेते हैं हम और इसी के साथ इसमें डाल लेते हैं हम वेजिटेबल ऑयल। तो कोई भी फ्लेवर लेस ऑयल आप इसमें डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैं वन फोर्थ कप डाल रही हूँ वेजिटेबल ऑयल और इसे हम मिक्स कर लेंगे आपस में। तो इसे भी हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है ऑयल को इसमें। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसे हम साइड में रख देते हैं और अब एक दूसरे बोल में ले लेते हैं हम अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर मैं एक कप मैदा ले रही हूँ। तो यहाँ पर मैं इस कप से मेज़र कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर ये एक कप मैदा ले ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ यहाँ पर ये टूटी फ्रूटी। तो टूटी फ्रूटी हमको ऐसे ही नहीं डालना है, इसमें थोड़ी सी मैदा मैं डस्ट कर लूँगी पहले। तो इसी में से मैं थोड़ा सा मैदा इसमें डाल लेती हूँ पहले और इसको इस तरह से डस्ट करके हम साइड में रख देते हैं। और इसमें मैं डाल लेती हूँ टू टीस्पून कॉर्नफ्लावर। तो यहाँ पर मैं ये टू टीस्पून कॉर्नफ्लावर भी इसमें डाल देती हूँ। और इसी के साथ अब मैं डालूँगी इसमें मिल्क पाउडर। तो थ्री टेबल स्पून मिल्क पाउडर हम इसमें डालना है, इससे इस cake का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। और इसको हम अब छान लेंगे। तो इस तरह से मिक्स करते हुए मैं इसे छान लेती हूँ अच्छे से। छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर मैं फिर से एक बार छानूंगी जो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं इनको। तो इस तरह से मैं इसे छान लेती हूँ फिर से। और अब कर लेते हैं हम इसे मिक्स। तो यहाँ पर मैं इस मिक्स से इस तरह से मिक्स करती जा रही हूँ। ये देखिए किस तरह से मैं कर रही हूँ।
और ये टूटी फ्रूटी जो थी इस स्टेज पर आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। और ये मैंने मिला दिया यहाँ पर वन फोर्थ कप दूध। तो इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। तो ये बैटर आप देख सकते हैं रेडी हो गया है बनकर। तो अब मैं इसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ अपने ग्रीस किए हुए cake टिन में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटर बहुत ज़्यादा रनी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है, नॉर्मल बैटर हमको बनाना है। तो ये बैटर मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है इस cake टिन में। इसे टैप कर लेंगे और रख देंगे अपने प्रेशर कुकर में, जो कि प्री हीट कर लिया है हमने पहले से ही। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ी सी टूटी फ्रूटी भी डाल सकते हैं, ये बहुत ही अच्छी दिखती हैं cake बनने के बाद। तो इसको मैं अब रख देती हूँ कुकर में बेक होने के लिए। कम से कम इसको हमें रखना है तीस से पैंतीस मिनट के लिए। तो इसे मैं रख देती हूँ थर्टी फाइव मिनट्स के लिए इस कुकर में। तो इस तरह से हम इसे रख देंगे और कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। सीटी मैंने हटा दी है इसकी। तो थर्टी फाइव मिनट्स के लिए हम इसे बेक करेंगे। इसके बाद ही हम इसे चेक करेंगे कि ये बेक हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पर अब हम चेक कर लेते हैं, पूरे थर्टी फाइव मिनट्स हो चुके हैं और हम cake देख लेते हैं हमारा cake कैसा बना है। तो cake तो बहुत अच्छा बेक हो गया है, दिख ही रहा है, इसकी साइड्स अपने आप ही अलग हो गई हैं। बट इसको कंफर्म करने के लिए हम इसमें एक बार नाइफ़ डालेंगे, इस तरह से इंसर्ट करेंगे। नाइफ़ एकदम क्लियर है, मीन्स cake बहुत अच्छे से हमारा बेक हो गया है। तो इसे मैंने रख दिया है ठंडा होने के लिए कॉटन क्लॉथ से ढककर कम से कम 20 मिनट के लिए। 20 मिनट के बाद हम इसे देख लेते हैं cake बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसे कर लेंगे अनमोल्ड। तो नाइफ़ की हेल्प से आप इसकी साइड्स को इस तरह से कर दीजिए पहले, जिससे कि ये बहुत ही इजीली निकल आता है। तो इस पर प्लेट रखकर मैं इसको इस तरह से अनमोल्ड कर लेती हूँ। तो ये देखिए कितना अच्छा cake बना है, ये देखिए कितना सुपर सॉफ्ट बना है ये। तो इस cake को अभी मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ कि इसका अंदर से स्ट्रक्चर कैसा है। तो ये देखिए cake कितना अच्छा बना है और आप देख सकते हैं कि घर के ही सामान से बिना मेहनत किए हुए कितनी जल्दी ये cake बनकर तैयार हो गया है, बिना अवन के, बिना अंडे के। तो आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिए और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसा लगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए।